बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सिंपल टॉपिक है और जानना जरूरी है। सर एक टॉपिक कोविड के ड्यूरेशन में इंट्रोड्यूस हुआ। पहले मैं सिंपल सी बात कहना चाहता हूं, पॉइंट देखते हैं। टैक्स का रेट, बाकी बेसिक वाले में मैंने टैक्स का रेट बताया था, फिर से मैं एक बार लिखना चाहता हूं यहां पे आपके लिए। सर टैक्स का रेट क्या है हमारे, जो हम टैक्स निकालते हैं तो हम, मैं बहुत साधारण शब्दों का ज़्यादा इस्तेमाल करूंगा, टैक्स रेट, और लॉ के लैंग्वेज में इसको स्लैब रेट भी बोलते हैं, ठीक है ना। यानी कितनी कमाई पे क्या टैक्स दोगे। तो गवर्नमेंट ने कहा सर आप अप टू 250, दो लाख पचास हजार जब आपकी कमाई रहेगी ना तो आप उस पर टैक्स मत दीजिएगा। फिर गवर्नमेंट ने कहा अगर दो लाख पचास हजार एक रुपया हो और से पांच लाख रुपए तक आपकी इनकम हो तो आप पांच प्रतिशत टैक्स दीजिएगा। फिर कहा पांच लाख एक रुपया अगर आपका होता है और दस लाख रुपए तक होता है तो आप बीस परसेंट टैक्स देना। और अगर आपका दस लाख रुपए से जो भी अबव रहेगा उसके ऊपर आपको थर्टी परसेंट टैक्स देना होगा। इसके अंदर रिबेट वगैरह भी है तो मैं अभी उसकी चर्चा नहीं कर रहा। रिबेट तो गवर्नमेंट ने डाल रखा है, जब मर्जी हटा देंगे वो रिबेट को। ये इनकम जो कमाएगा उसके ऊपर टैक्स लिया जाएगा नॉर्मली। मैं senior citizen, super senior citizen नहीं, मैं नॉर्मल कह रहा हूं, गवर्नमेंट का ये था। अगर आपकी इनकम तीन लाख रुपए है तो ढाई लाख पर टैक्स नहीं देंगे, बाकी पचास हजार रुपए पे आपको पांच परसेंट का टैक्स देना पड़ेगा। और एटी सेवन ए का रिबेट अगर है तो मिल जाएगा, नहीं है तो नहीं मिलेगा, सिंपल सी बात है। यही कहानी थी। इस पे कुछ हमने प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी देखे थे। आपका 2020, 2020 के अंदर हालांकि बहुत सारी प्रॉब्लम, बहुत सारी समस्याएं आए, लाइफ जीने का स्टाइल बिल्कुल लोगों का चेंज हो गया था, लोगों को बहुत सारी चीज़ें, नई परेशानियों का सामना करना पड़ा था 2020 में जब आया था कोविड नाइन्टीन। कोविड नाइन्टीन का मतलब है 2019 में ये वायरस चाइना में आ चुका था दिसंबर मंथ में, लेकिन इतना ज़्यादा हम लोगों ने पहले सोचा कि इतना कभी होगा नहीं, पहले कभी देखा नहीं। तो अप्रैल मंथ तक इंडिया में भी कहीं ना कहीं केसेस आने लग गए और अप्रैल के मंथ में गवर्नमेंट ने इसको क्या कर दिया था, अप्रैल से पहले ही गवर्नमेंट को पता लग गया था, ठीक है ना। तो गवर्नमेंट ने पूरी तरीके से इंडिया को लॉकडाउन हालांकि अप्रैल में किया, और लॉकडाउन की स्थिति ये थी कि दो साल लगातार मान के चलो 20 भी और 21 भी हमने पूरा सरवाइव किया है। 20 के अंदर हमारा साल पूरा का पूरा निकल गया, कम से कम पाँच से छः महीने तक यही रहा, लॉकडाउन रहेगा, रिस्ट्रिक्शन रहेगा। लेकिन फिर अगेन जैसे ही अप्रैल मार्च आया 2021 का, फिर से बहुत बुरा हाल हो गया और अगेन गवर्नमेंट को लॉकडाउन लगाना पड़ गया। इन ड्यूरेशन में लॉकडाउन लगने का मतलब गवर्नमेंट ने कहा कि भैया हम लॉकडाउन तो लगा रहे हैं, लेकिन साथ के साथ हम टैक्स के ऊपर भी ऐसी प्लानिंग करेंगे ताकि लोगों को, क्योंकि लॉकडाउन में सभी की इनकम क्या हो चुकी थी, खत्म, सभी की ऑलमोस्ट इनकम जीरो हो चुकी थी, क्योंकि बंद है, कुछ हो नहीं रहा। हाँ, कुछ लोगों की हो सकती है कि उस टाइम पे इनकम हो भी रही थी। तो गवर्नमेंट को बजट देना था उसी ड्यूरेशन में। जब गवर्नमेंट को बजट देना था तो गवर्नमेंट जब कभी भी बजट लेके आती है तो हालांकि आप अभी पैसे नहीं कमा रहे हो, जब आप अर्निंग करोगे, आपकी अर्निंग दस लाख रुपए होगी ना, तो दस लाख रुपए के ऊपर जब आप कम से कम दो ढाई लाख रुपए जब आप टैक्स पेड करोगे, मान लेते हैं दस लाख पे आपकी इनकम है तो बीस परसेंट एक लाख डेढ़ लाख रुपए मोटा मोटा अंदाजा ले लेते हैं, जब आप टैक्स पेड करोगे तो डेफिनेटली आपकी एक कुछ ना कुछ तो उम्मीद होगी गवर्नमेंट से, सर दस लाख रुपए साल के कमाते हैं जिसमें कि हम डेढ़ लाख रुपए तो सरकार को ही पेमेंट कर रहे हैं। तो आप क्या चाहोगे कि सरकार कुछ ऐसा प्लान लेके आए कि कम से कम डेढ़ लाख की जगह पे अगर आपको दे दिया जाए छूट, राहत दे दिया जाए कि आप दस लाख की इनकम पे पचास हजार ही टैक्स दें, तो आपके लिए बहुत बड़ी बात होगी ये, क्योंकि आप पहले डेढ़ लाख रुपए टैक्स दे रहे थे, अब कितना टैक्स दे रहे हो, पचास हजार। तो उन लोगों को बड़ी उम्मीद होती है गवर्नमेंट से, नंबर वन। नंबर टू, व्यापारी जितने भी होते हैं उनको भी बहुत सारे उम्मीद होती है कि उनके इनकम पे तीस परसेंट का टैक्स लगता है तो इनकम पे टैक्स कम किया जाए। ये सारे टैक्स रेट से बात कर रहा हूं, जो टैक्स दिया जाता है उनको बड़ी सारी उम्मीदें होती है इसके अंदर। अगर गवर्नमेंट ने बोला कि भैया जो पिछली बार टैक्स रेट हुआ करता था वो फिर से वही रहेगा, तो लोग क्या कहते हैं, ये खराब बजट है, अच्छा बजट नहीं आया। क्योंकि आपकी इनकम दस लाख है और आप सोच रहे थे कि दस लाख मैं डेढ़ लाख टैक्स दे रहा हूं, अगर एक लाख भी हो जाए ना इस बजट में तो बढ़िया हो जाएगा। लेकिन गवर्नमेंट ने कहा no change in tax rate. आपके हिसाब से ये बजट कैसा होगा? सर बेकार बजट है ये तो, क्योंकि आपको फायदा नहीं मिला।
तो उस ड्यूरेशन में कोविड के अंदर गवर्नमेंट जो भी फैसले ले रहा था, जो भी फैसले लिए गए गवर्नमेंट के द्वारा, बहुत सोच समझ के और बहुत ही डर डर के लिया गया कि कहीं लोग इसके अपोज में ना आ जाए। तो ये टैक्स रेट चल रहा था, तो जब बजट आया तो लोगों को बड़ी सारी उम्मीद थी कि यार टैक्स रेट कम हो जाए, टैक्स रेट कम हो जाए, टैक्स टैक्स रेट कम हो जाए। तो कई बार हमारे इंडिया की पॉपुलेशन में अगर वोटिंग की हम बात करें तो वोटिंग वो ज़्यादातर लोग देते हैं जिनकी इनकम ढाई लाख या पाँच लाख रुपए तक ही है। दस लाख रुपए साल के कमाने वाले कम हैं लोग, और जिनकी और जो दस लाख रुपए से कम कमा रहे हैं वो सुनी सुनाई बातों पे विश्वास करते हैं ज़्यादा। अगर आप अर्निंग नहीं कर रहे, गवर्नमेंट ने कह दिया कि पाँच लाख रुपए तक कोई टैक्स नहीं लिया जाएगा, तो सर आप बोलोगे आप कोई अर्निंग नहीं है तो गवर्नमेंट ने बड़ा अच्छा बजट दिया है, आप वोट उसी को दोगे। लेकिन उससे पूछिए जो पाँच लाख एक रुपए कमा रहा है, तो वो तो बोलेगा यार क्या बजट दिया तुमने, मेरा तो कोई फ़ायदा ही नहीं हुआ। मैं मेरी इनकम अगर छः लाख है तो तुमने पाँच लाख तक तो बोल दिया टैक्स नहीं होगा, लेकिन पाँच लाख से एक रुपये भी ज़्यादा होगा तो मैं टैक्सेबल स्लैब रेट में आ रहा हूँ, तो उसको कोई बेनिफिट नहीं मिला। तो गवर्नमेंट जब भी बजट लेके आती है तो इस तरीके का बजट लेके आती है आपके सामने, इस तरीके से प्रेजेंट किया जाता है कि लोगों में ऐसे स्प्रेड र्यूमर्स हो कि बहुत अच्छा काम हुआ है। जैसे कि फॉर एग्जांपल लॉकडाउन के ड्यूरेशन में भी गवर्नमेंट ने बोला था 20 लाख करोड़ रुपए हम बांटेंगे, सुना होगा न्यूज़, 19 से 20 लाख, सब सोच रहे थे भाई अब पैसे आएगा, पर गवर्नमेंट ने फिर बाद में धीरे धीरे एक मोटा अमाउंट ले लिया, फिर समझाया लोन ले लो, ये भी हम फ्री करेंगे, सब्सिडी देंगे, यहाँ रेट इंटरेस्ट कम कर देंगे, इस तरीके से कम करेंगे। अल्टीमेटली सभी लोगों को पैसे मिले हैं, ऐसे नहीं है कि नहीं मिले, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं मिला जितना गवर्नमेंट ने बढ़ा चढ़ा के बताया। उसी ड्यूरेशन में गवर्नमेंट ने सोचा यार लोगों के सामने हम टैक्स रेट को भी कम करके दिखा दें। पहले टैक्स रेट क्या था, पाँच, पाँच से क्या था सीधा बीस, ये बहुत चुभता था लोगों को। पाँच के बाद सीधा क्या है हमारा बीस परसेंट, ये लोगों को लगता था यार पाँच के बाद तुम कम से कम साढ़े सात कर दो, पाँच के बाद दस कर दो, इस तरीके से करो। लेकिन सरकार ने बोला भैया पहले होगा पाँच और पाँच के बाद सीधा बीस और तीस फिर खत्म। फिर सरकार ने क्या करा, अब देखो यहाँ पे जो हमारी इनकम है ना, अगर मान लेते हैं कि मेरी सैलरी है, आप ध्यान से देखिएगा तभी आप मेरी बातों को समझ पाएंगे। मान लेते हैं मैं सैलरी इनकम आपको बताऊं निकाल के, सैलरी इनकम के केस में मेरी बेसिक सैलरी, बेसिक सैलरी मेरी एक लाख रुपए है या पाँच लाख रुपए मान लेते हैं। मेरी बेसिक सैलरी कितनी है, पाँच लाख, प्लस डीए है मेरा दो लाख, और डीए के बाद डीए मेरा दो लाख। डीए के बाद अगर देखा जाए तो children education allowance, sir children education allowances कैसे निकालते हो आप? सौ रुपये माइनस करने के बाद, यानी अगर आपका पाँच सौ रुपये है, सौ रुपये माइनस करके आप कितना लिख देते हो? कुछ ऐसे ऐसे सेम एचआरए की बात करें, अगर एचआरए आपका पाँच लाख है, पाँच लाख में से कुछ अमाउंट आप माइनस कर देते हो, सपोज दो लाख माइनस किया तो आपने टैक्सेबल कितना किया? तीन लाख रुपए, और आप टैक्सेबल इनकम सात और तीन दस लाख चार हजार चार सौ रुपए आप बता दोगे। टैक्सेबल इनकम है सैलरी। इसके बाद भी ना टैक्सेबल इनकम जैसे आपका है ना taxable salary, taxable salary TS लिख दिया मैंने दस लाख चार सौ रुपए। क्या? अच्छा एक जीरो और है ना, चलो कोई नहीं, एक जीरो और ठीक है, दस लाख चार सौ। इसके बाद भी गवर्नमेंट ने बोला कि एटी सी से लेके एटी यू तक के आपको और डिडक्शन दिए जाएंगे। अगर आपने एल आई सी करवा रखा है, क्योंकि हर लोग एल आई सी करवाते हैं, तो मान लेते हैं पच्चीस हजार रुपये एल आई सी का दे रहे हो तो यहां से माइनस कर लो। इसके बाद गवर्नमेंट ने कहा सर अगर आप अपने मम्मी पापा के इलाज पे खर्चा कर रहे हो तो यानी मेडिकल, मेडिकल एटी डी के अंदर आता है, हालांकि हम बाद में चर्चा करेंगे, पचास हजार उसका माइनस कर लो। अगर आपने एजुकेशन के लिए लोन ले रखा है उसका माइनस कर लो, मान लेते हैं एक लाख रुपए। अगर आपने कोई घर लिया है लोन लेके तो उसका प्रिंसिपल पेमेंट करते हो उसको माइनस कर लो एटी सी के अंदर, मान लेते हैं एक लाख रुपए। मैं एक एग्जाम्पल लेता चल रहा हूं, ठीक है। अगर आपने अपने बच्चे को स्कूल में ट्यूशन फी पे के फी, ट्यूशन फी पेड कर रहे हो उसको माइनस कर सकते हो। आपका बैंक से कोई ब्याज आता है उसको माइनस कर सकते हो। तो सब कुछ माइनस कर कुरा के सपोज करो मेरी इनकम बनी छह लाख, सब कुछ माइनस करके वैसे एक्चुअल देखा जाए तो छह लाख नहीं बन रहा, ये दो लाख तीन कितने बन रहे हैं एग्जैक्टली लिख देते हैं, सात लाख पचास थोड़ी होगा, माइनस कर दीजिए एग्जैक्ट। एसटीडी डिडक्शन के टैक्सेबल सैलरी रहेगा, एसटीडी पता नहीं, टीडीएस तो सुना था, एसटीडी क्या है देखते हैं कितने, सात लाख पच्चीस हजार चार सौ, एक जीरो और आएगा तो आएगा ना? क्यों? दो चार आएगा, नहीं आएगा। सात लाख पच्चीस हजार चार सौ। अब मैं समझाने की क्या कोशिश कर रहा हूं, अभी आपको थोड़ा सा लगेगा सर क्या बता रहे हैं, अभी तक क्लियर ही नहीं हो पा रहा हमें। जी ये सैलरी आपका निकाला है और इसी प्रकार से आपका पहले टैक्सेबल इनकम ये आया करता था, टैक्सेबल इनकम आया करता था और इसके ऊपर आप टैक्स जमा कर देते थे। जो भी टैक्स जमा करते थे पता है कैसे, अप टू 250 आपका नील हो जाया करता था और नेक्स्ट 250 पे आपको पाँच परसेंट यानी बारह हजार पाँच सौ रुपये का टैक्स होता था। अप टू 250 नील था और इसके ऊपर ये टैक्स था। और नेक्स्ट जितने भी बच गए यानी पाँच लाख का हिसाब हो गया तो कितने बच गए सर, दो लाख पच्चीस हजार चार सौ पे ट्वेंटी परसेंट लग जाएगा। बताइए क्या आ रहा है ट्वेंटी परसेंट, दो लाख पच्चीस हजार चार सौ पे ट्वेंटी परसेंट। मेरा कैलकुलेटर कहाँ गया, ये रहा। दो लाख पच्चीस चार सौ पे ट्वेंटी परसेंट पैंतालीस, यानी आपकी टोटल टैक्सेबल हो गई यहाँ पे। ये नहीं है, इसको जोड़ा नहीं है मैंने, ध्यान रखिएगा, आप सभी को पता है ये मैंने करवाया हुआ है। ये आ गया प्लस चार परसेंट का सेस लगा के जो भी आता था चार परसेंट, जैसे कि तेईस सौ तीन रुपये, और आपने क्या करना है सरकार को five nine double eight three rupees जमा कर देने। यह है पहले की कहानी, लॉकडाउन लगने से पहले की कहानी, और अभी भी चल रहा है ये। गवर्नमेंट ने क्या करा, बजट लेके आए और बजट लेके आने के बाद बोला कि हम ऐसा कर रहे हैं कि आपका टैक्स रेट कम कर रहे हैं इस बार। सर टैक्स रेट क्या कम कर रहे हैं हम, गवर्नमेंट ने कहा टैक्स रेट में हम आपका और जो टैक्स रेट हम कम करेंगे ना कुछ शर्तों के साथ, कहा सर हम आपके लिए एक नया टैक्स रेट लेके आ रहे हैं। सर ये जो टैक्स रेट मैंने लिखा है ना, ये पता है कौन से वाला है, ओल्ड वाला। गवर्नमेंट ने कहा हम आपके लिए एक न्यू टैक्स रेट लेके आ रहे हैं जिसमें क्या होगा, अप टू 250 नील। आपको बोला गया अप टू 250 नील। बच्चे पूछ रहे हैं सर सेस क्या है, सेस पहले बताया था, हेल्थ एजुकेशन सेस लिया जाता है। प्रीवियस वीडियो को एक बार देखेंगे आपको क्लियर हो जाएगा।
तो सर मैंने जैसे ही लिखा ना 250, तो आप कहेंगे सर इसमें बदलाव क्या और चेंज क्या। पहले भी 250 पे क्या था हमारा, नील था, और सर अब भी 250 पे क्या बता रहे हो आप, नील बता रहे हो, ठीक है ना। इसके बाद कहा देखो अब नेक्स्ट जो भी आपके रहेंगे, नेक्स्ट जो 250 रहेंगे आपके, उसके ऊपर हम आपसे टैक्स तो वसूलेंगे जी 5%। सर क्या बदलाव रहा पुराने नए में? कुछ भी बदलाव नहीं रहा। उसके बाद आपका बोला गया कि पांच नेक्स्ट जो 250 होंगे, नेक्स्ट 250 समझ रहे हो, ये ढाई से पांच है। अगर आप वैसे बोलोगे लिखने तो मैं लिख देता हूं, वैसे ही लिख देता हूं, नहीं तो फिर कंफ्यूज हो जाएंगे नेक्स्ट 250 क्या है सर। गवर्नमेंट ने कहा ढाई लाख से, यानी ढाई लाख एक रुपए से लेके पांच लाख रुपए तक ये है, पांच लाख रुपए तक रहेगा। और सर पांच लाख से यानी एक रुपए से साढ़े सात लाख, ये नई बात अब आई निकल के। पहले था पांच से सीधा दस, देखिए पांच से सीधा क्या है, दस है। अब उन्होंने रखा कि पांच लाख से साढ़े सात लाख रुपए, यानी फिर से ढाई लाख का गैप दिया। अब उन्होंने परसेंटेज जो रखा यहां पे वो रखा टेन परसेंट। सर बात तो है, आप मुझे बताइए क्या लग रहा है कि पहले से कम टैक्स हुआ है? पहले अगर आपकी इनकम छह लाख होती तो पांच लाख के ऊपर आप बीस परसेंट देते, लेकिन अब आप दे रहे हो टेन परसेंट, कम तो सर हुआ है। इसके बाद उन्होंने करा एक और स्लैब लेके आए इसके साथ साढ़े सात लाख एक रुपए से दस लाख रुपए, यानी ढाई ढाई लाख रुपए का उन्होंने रखा। यहां पे हम आपसे लेंगे पंद्रह परसेंट। सर यहां पे भी आपको रिलैक्सेशन नजर आएगा। पहले पांच से दस जैसे ही होता था, पांच से दस जैसे ही होता था, सीधा आपको ट्वेंटी परसेंट देना पड़ रहा था। सर अब पांच से दस में कहीं दस परसेंट है और कहीं पंद्रह, बच तो रहा है आपका। और आपको बताया जाए कि आपके पैसे बच रहे हैं तो आपको लगेगा हाँ सर बच तो रहे हैं। अभी मैं सभी बच्चों का डाउट लूंगा, कुछ बच्चे कुछ डाउट पूछ रहे हैं तो लूंगा मैं डाउट। फर्स्ट ऑफ ऑल पूरा मैं कॉन्सेप्ट खत्म करा दूं सर। उसके बाद बोला इन्होंने कि दस लाख एक रुपए से लेके दस लाख एक रुपए, ढाई ढाई का लेके चल रहे थे वो, बारह लाख पचास हजार रुपए अगर आपकी इनकम होती है तो हम लेंगे बीस परसेंट। तो हम लेंगे आपसे, सर अब भी कम हुआ, पहले दस लाख से ऊपर चेक करते जाइएगा कंपेयर, पहले दस लाख से ऊपर कितने थे? तीस परसेंट। सीधा दस लाख से ऊपर कितने भी कमाओ सब पे तीस, गवर्नमेंट अभी बीस पे रुकी हुई है। फिर गवर्नमेंट ने कहा सर बारह लाख पचास हजार एक रुपए से लेके पंद्रह लाख, पंद्रह लाख तक हम कितना लेंगे? पच्चीस परसेंट लेंगे। यानी सर यहां भी फायदा, अभी तक तीस पे आए नहीं और इनकम हमारी बढ़ चुकी है। इसके बाद गवर्नमेंट ने कहा कि पंद्रह लाख एक रुपए, पंद्रह लाख एक रुपए से लेके पंद्रह लाख एक रुपए से लेके फिर से बढ़ा देते हैं, पंद्रह लाख पच्चीस था ना, अब पंद्रह लाख रुपए लास्ट स्लैब रेट इन्होंने रखा, पच्चीस परसेंट हो गया ना, पंद्रह लाख इन्होंने लाभ लास्ट स्लैब रेट रखा और पंद्रह लाख से जितना भी आगे जाएगा, या मैं सीधा अब अभी लिख देता हूं, अब अब जितना भी होगा अब उस पर हम तीस परसेंट लेंगे। जैसे ये बात बोली गई, लोगों के चेहरे पे मुस्कुरा मुस्कुराहट ऐसे आया। और पता है क्या होता है, जिस दिन बजट आता है ना उस दिन सबसे ज्यादा जो चेंजेस रहता है, सबसे ज्यादा जो बदलाव होता है ना शेयर मार्केट के अंदर, बड़ा उथल पुथल। जैसे गवर्नमेंट ने ये बोला तो बजट भाई अच्छा हो गया, ये तो अच्छा हो गया ना आपके हिसाब से, शेयर मार्केट एकदम ऊपर चली गई कि बजट इस बार अच्छा है, रेट क्या करा सरकार ने, कम कर दिया है। तो सब पब्लिक भी बोलने लगे हाँ भाई बजट। तो स्पीच पूरे दिन का चलता है, काफी टाइम, दो से तीन घंटे का स्पीच होता है उनका, हर फाइनेंस मिनिस्टर फैब में देते हैं। अभी जब फैब आएगा तब भी आप देखना। तो जैसे ये न्यूज़ आया ये, लेकिन सर ये चीजें जो दी ना उन्होंने, ये बातें जो बोली ना, एक सबसे ज्यादा जो मेरे को दुख होता है ना इससे, ये क्या है, स्टार। और स्टार का मतलब होता है कंडीशन। कहीं पे अगर स्टार लगा हुआ है ना तो उसका मतलब क्या होता है, जहां पे स्टार लगा हुआ है मतलब समझ लो कि आपके हिसाब की चीज नहीं है, जो आप समझ रहे हैं वो बिल्कुल भी नहीं है। तो गवर्नमेंट ने भी कंडीशन रखा कि भैया आपका स्लैब रेट ये है और एक स्लैब रेट ये है, इसे बोला गया ओल्ड स्लैब रेट, जिसे रिजिम भी बोलते हैं, तो ओल्ड रिजिम, और इसे बोला गया न्यू रिजिम। बोला गया जिस एसएससी को, जिस लोग को लगता है कि ऐसे टैक्स देना है वो ऐसे दे दें, और जिस लोगों को लगता है ऐसे टैक्स देना है वो ऐसे दे दे। तो आप में से सब क्या चुनेगा भाई, यही वाला देंगे भाई हम तो। लेकिन सरकार ने बोला थोड़ा ध्यान से आप दे, देखिएगा, आपको जो भी डिडक्शन गिवन था 80C से लेके 80U तक कैंसिल, मतलब सर जो आप ये सब मेडिकल एलआईसी वलाईसी का माइनस कर रहे थे, हम माइनस करने नहीं देंगे। तो सर यहाँ पे तो मेरी इनकम 10 लाख थी, लेकिन मैं माइनस करके 7.25 पे आ गया था, तो टैक्स तो ऑटोमेटिक कम हो गया था मेरा। गवर्नमेंट ने कहा कि हम आपका रेट कम कर रहे हैं लेकिन माइनस करने नहीं देंगे, तो बात तो वहीं आ गई लगभग लगभग। फिर बोला नंबर दो, जॉब जो करते हैं वो ज्यादा खुश हो रहे थे, बोले थे भाई सैलरी वाले जितने भी आपके अलाउंसेस है, मैं बताऊँगा भी, वो सब कैंसिल। यानी एचआरए में जो आप 2 लाख माइनस करके यहाँ पे 3 लाख रुपए ले लेते हो ना, पूरे 5 पे टैक्स दोगे आप। जो चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंसेस ले रहे हो ना, उस पे पूरे पे टैक्स दोगे। जो आप स्टैंडर्ड डिडक्शन 50,000 लास्ट में, मैंने गलती हो गई मेरे से यहाँ पे, मैं 50,000 माइनस करना भूल गया, जो 50,000 का स्टैंडर्ड डिडक्शन ले लेते हो ना, कुछ नहीं मिलेगा। जो एंटरटेनमेंट टैक्स ले रहे हो कुछ नहीं देंगे हम। यानी सिंपल आपकी सीधी साधी जो सैलरी मिला पूरे पे टैक्स लेंगे, कोई माइनस करने नहीं देंगे। तो कहानी तो सर घूम फिर के वहीं आ गई। यहाँ पे क्या करा उन्होंने कि माइनस करने को दिया तो टैक्स रेट ज्यादा है, तो माइनस करने को दिया तो इनकम कम आएगी, टैक्स रेट ज्यादा होगा तो लाइबिलिटी उतनी बन जाएगी। लेकिन यहाँ पे टैक्स रेट कम कर दिया लेकिन आपकी इनकम बढ़ा दिया उन्होंने, तो टैक्स रेट कम है, इनकम ज्यादा होगा तो भाई टैक्स लाइबिलिटी तो ज्यादा ही आएगी। तो गवर्नमेंट ने एक गेम खेला आप लोगों के साथ। अब बोला जिसको ये पसंद है ये करे, जिसको ये पसंद है ये। तो अभी कुछ लोग, मैं मानता हूँ 95% लोग इसी पे ही हैं, पर ये कौन नहीं करेगा जिसका कोई 80C से लेके 80U तक कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है। वो बोलेगा जब मेरा है ही नहीं तो मैं इसमें क्यों जाऊँगा। जो व्यक्ति सैलरी के अंदर एचआरए वेचआरए नहीं ले रहा तो बोलेगा भाई मेरा एचआरए वेचआरए है ही नहीं, मेरे को डिडक्शन वैसे भी सैलरी में नहीं मिल रहा था पहले, ना चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस मिल रहा है ना एचआरए मिल रहा है, कोई ऐसा अलाउंसेस मिल ही नहीं रहा, तो पहले भी नहीं मिल रहा था और अब भी नहीं मिल रहा, तो वो किस पे शिफ्ट हो जाएगा, न्यू regime. सर ये ओल्ड regime और न्यू regime जब आया, पहले आप लोगों को सिर्फ ये था ध्यान रखना था कि इसके हिसाब से टैक्स निकालना है। तो ज्यादा से ज्यादा बच्चों पे बर्डन क्या आया sir, old regime new regime. आपसे एग्जामिनर बोलता है न्यू regime के हिसाब से टैक्सेबल सैलरी निकालो, तो न्यू regime से हिसाब से निकालना है तो आपको ध्यान देना होगा कि 100 माइनस नहीं करना, आपको ध्यान देना होगा एचआरए पूरे लेंगे, आपको ध्यान देना होगा न्यू regime में डिडक्शन भी नहीं है। तो इन सारी बातों को स्टूडेंट को बड़ा प्रॉब्लम आ गया। अब मुझे ये समझ में नहीं आ रहा, या तो एक ये वाला रख लेते हैं आप या एक ये वाला रख लेते हैं। उन्होंने दोनों को अभी कंटिन्यू, अब कितने सालों तक कंटिन्यू रहेगा डिसकंटिन्यू रहेगा कुछ नहीं कहा जा सकता, वो बजट के ऊपर डिपेंड करता है। अभी सच्चाई ये है कि बहुत कम 4 से 5% लोगों ने ही इस टैक्स न्यू regime को ऑप्ट किया है, बाकी नहीं। लेकिन एग्जामिनर एक क्वेश्चन जरूर देगा न्यू regime वाला, और बाकी क्वेश्चन आपको ओल्ड regime टेस्टिंग जरूर करेगा वो। जितने भी पेपर अभी तक आए हैं, चाहे लॉकडाउन के ड्यूरेशन में आए हो, सॉल्यूशन आप देखोगे लास्ट ईयर के, उसमें भी कुछ नो, और जितने भी नई बुक हैं, नई बुक देखोगे ना तो उसके अंदर सैलरी को क्लास क्लास में बच्चे पूछे थे सर एचआरए के दो दो आंसर हैं, तो एक न्यू regime के हिसाब से है, एक ओल्ड regime के लिए। जितनी हमने एचआरए का सीखा वन फिफ्थ और sorry actual receive, ten percent rent paid, या फिर हमने सीखा fifty percent, forty percent depend on city, जो रूल सीख रहे हैं इतनी दिनों से, वो सब ओल्ड regime जो ऑप्ट करोगे तो अगर आपने ओल्ड regime नहीं आया न्यू regime है तो वो सब सीखना बेकार है, वो तो सिर्फ जोड़ना पड़ेगा फिर आपको। तो सर क्या क्या चीजें नहीं करी गई एक बार वो भी देख लीजिए। यहाँ पे मैंने कुछ नोट्स डाल दिए हैं टेन ईयर के अंदर भी। ये न्यू टैक्स regime आया था, उसके अंदर क्या क्या बातें बोली कि माइनस करना अलाउड नहीं होगा, सिर्फ उन्हीं बातों को मैंने लिखा है। न्यू टैक्स regime का रेट आपको पता चल गया, अभी सैलरी करेंगे तो पता चलेगा। इसका सेक्शन सबसे पहले कई बार एग्जामिनर इस सेक्शन को रेफरेंस में देगा, 115 BAC capital में, स्मॉल में नहीं लिखना, ये कैपिटल में है। इसमें न्यू regime कहा गया कि the following exemption deduction नहीं मिलेगा, ये सारी जो मिलता था ना ओल्ड में वो नहीं मिलेगा, वही बातें बता रहा हूं मैं। जो पहले भी मिलता था अब भी मिल रहा है, उसको जान के क्या फायदा। आपको तो मेन ये पता करना है सर नए टैक्स रेट में जाएंगे तो क्या नहीं मिलेगा। पहला पॉइंट बोला गया, ये स्पेशल इकोनॉमी, इसको रहने देते हैं, सैलरी से रिलेटेड नहीं है। आ, इसको जो कहता है कि अप टू पंद्रह सौ रुपए, इसको भी रहने देते हैं अभी। मेन अलाउंसेस जो मिलता था एमपी और एमएलए को एग्जेम्प्ट हो जाया करता था, न्यू regime लो नहीं होगा एग्जेम्प्ट, टैक्सेबल हो जाएगा। जो प्रोफेशनल टैक्स स्टैंडर्ड डिडक्शन आपको मिला करता था पचास हजार रुपए का, अगर आपने न्यू regime लिया तो नहीं मिलेगा। जो प्रोफेशनल टैक्स आप पच्चीस सौ माइनस कर लिया करते थे, अगर आप न्यू regime के हिसाब से टैक्स देंगे तो ये भी माइनस नहीं होगा। आपका एग्जेम्पशन परक्विजिट्स का था फिफ्टी रुपीज पर प्लेट, ये हम आगे देखेंगे। तो इस एग्जेम्पशन के अंदर भी कुछ कंडीशन रखा गया, हम इसको आगे देख लेंगे क्योंकि अभी समझ में नहीं आएगा ज्यादा। लीव ट्रेवल कंसेशन पहले मिला करता था एलटीसी, बाद में हम पढ़ेंगे हालांकि, इसका भी एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा। पहले बोला जाता था लीव ट्रेवल कंसेशन आपको दिया जाता है घूमने फिरने के लिए, आपको साल में एक साल में ऑफिस की तरफ से ट्रिप मिलता था कि आप जाइए घूम के आइए भारत में कहीं भी, रेल से जाइए फ्लाइट से जाइए, तो आपको एम्प्लॉयर क्या करता था पचास हजार रुपये दे देता था और जाइए घूम के आइए। आप जाते थे उस पचास हजार को खर्च करते थे, that is not part of salary. लेकिन न्यू regime जब ऑप्ट करोगे तो वो आपके सैलरी का पार्ट है।
दूसरा special allowances other than exempted parting, जो जैसे ट्रेवलिंग अलाउंसेस था आपका, ट्रांसफर अलाउंसेस हो गया, कन्वेंस अलाउंसेस हो गया, ऑफिशियल पर्पस हो गया, सिर्फ जो ये वाला ट्रांसपोर्टेशन था ना हैंडीकैप, बोला उनको तो हम देंगे अभी भी डिडक्शन, और जो बिना हैंडीकैप है, जो नॉर्मल पर्सन है, उसको एनी काइंड ऑफ अलाउंसेस मिल जाए, चिल्ड्रन एजुकेशन मिल जाए, हॉस्टल एक्सपेंडिचर मिल जाए, जो सेक्शन 10 में डिफाइन है किसी भी तरीके का, आप पहले उसमें से कुछ कुछ अमाउंट जो माइनस किया करते थे, अब वो हम माइनस करने नहीं देंगे अगर आपने क्या ऑप्ट कर लिया हो, न्यू regime. इसके बाद इंटरेस्ट ऑन लोन 80C का डिडक्शन था, ये भी मना, सॉरी 24B का डिडक्शन था, वो भी मना कर दिया इन्होंने। 24B में था, बोला interest on housing loan in case of two self occupied, तो पहले डेढ़ दो लाख रुपए जब हाउस प्रॉपर्टी करेंगे तो बोला वो भी। तो कुछ बातें ऐसे हैं जो कि सैलरी से हटके मैंने सारा लिख दिया ताकि आपको बाद में तो पढ़ना ही पढ़ना है। तो मैं जिस पे क्रॉस लगा रहा हूं ना, तो इसका मतलब ये सैलरी का सर पार्ट ही नहीं है अभी, ये भी नहीं पार्ट है, तो इसके बारे में मैं ज़्यादा चर्चा भी नहीं करूंगा। डिडक्शन 80C ये पार्ट है, उसके अंदर कुछ कुछ सेक्शंस हैं जिसमें काट दिए उन्होंने। कैपिटल एक्सपेंडिचर ये भी पार्ट नहीं है, ये भी पार्ट नहीं है, ये भी नहीं। एंटरटेनमेंट अलाउंस ये, तो देखिए जब आप सैलरी को निकालेंगे, अब जितने भी मैं सैलरी के क्वेश्चंस अभी मैं दूंगा, अभी एक क्वेश्चन भी मैं लिखूंगा, हम करेंगे उसको, हम ओल्ड regime के हिसाब से भी करेंगे और न्यू regime के हिसाब से, दोनों करके देखेंगे, फिर आपको अच्छे से पता चलेगा सर एक्चुअल पोजीशन क्या है। समझ में आई बात आपको? अब देखो कन्वेंस अलाउंसेस पहले भी फुल्ली टैक्सेबल था और न्यू regime में भी फुल्ली टैक्सेबल है, तो इसलिए मैंने यहां लिख दिया के other than exemption, other than इसको छोड़ के अगर कोई भी है तो वो पहले और अब भी रहेगा, ठीक है। तो मैं सिंपल सी बात करता हूं, एक क्वेश्चन हम ट्राई कर लेते हैं, मैं खुद ही एक क्वेश्चन लिख लेता हूं। हैंडीकैप ऑल डिडक्शन अलाउड है, बिल्कुल हैंडीकैप का ऑल डिडक्शन अलाउड है। जब तक मैं एक क्वेश्चन नहीं कर लेता बोर्ड पे, तब तक आपको ना तो क्लियरिटी होगा ना तो समझ में आएगा। तो एक क्वेश्चन मैं लिख भी रहा हूं साथ के साथ, ठीक है, और आप उसको ओल्ड वाले से तो करना स्टार्ट ही कर देना, इतने मैं क्वेश्चन लिख रहा हूं, फिर मैं साथ के साथ ओल्ड और न्यू दोनों से करूंगा विद आपको टैक्स लाइबिलिटी के साथ, हम टैक्स लाइबिलिटी भी निकालेंगे, ठीक है ना। तो चलिए पहले तो ये जो न्यू regime है आप सभी की किताब में है, जिनके पास 10 ईयर है वहां पे मिल जाएगा, हर जगह पे अवेलेबल है इजीली। वहां पे पूरा एक्सप्लेनेशन के साथ दिया गया है कि क्या क्या डिडक्शन मिलना है क्या नहीं मिलना है। हम जो न्यू regime को पढ़ रहे हैं, देखो मैंने पहले न्यू regime इसलिए नहीं बताया क्योंकि वहां मेरे लिए समझाना मुश्किल था। अभी न्यू regime जो बताया ओनली पर्पस ऑफ सैलरी, तो जैसे जैसे चैप्टर में न्यू regime का इंप्लीमेशन आएगा तो मैं वहां वहां बताऊंगा ताकि आपको पूरा न्यू regime समझ में आ पाए। अभी सिर्फ किसके पॉइंट से पढ़ रहे हैं हम, सैलरी। टैक्स रेट हमारा ये है, ठीक है। तो।